नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने इस वीडियो में। दोस्तों, ये जो लता, ये जो बेल आप देख रहे हैं ना, देख लीजिए, पहचान लीजिए इस अद्भुत और चमत्कारी जड़ी बूटी को। ये बरसात के मौसम में अपने आप ही उग जाया करती है। दोस्तों, इसको कहा जाता है रामचना। इसको रामचना या अम्ल बेतस के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। इसको खट्टी घास या अम्ल पर्णी के नाम से भी जाना जाता है। यह रामचना, यह अम्ल पर्णी, आज मैं इसके फायदे बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम के होंगे। तो यह बरसात के मौसम में उत्पन्न होने वाला एक चमत्कारी औषधि लता है, औषधि बेल है। इसके फायदे अनेक हैं जो मैं आज आपको बताने वाला हूं। चर्म रोगों पर यह अच्छा काम करता है, यानी कि दाद, खाज, खुजली जैसी समस्या को दूर करने के लिए आप रामचना का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, दाद, खाज, खुजली या फंगल इन्फेक्शन जिसमें हाथों की उंगलियां या नाखून गलने लगते हैं, ऐसी विशेष परिस्थितियों में आपको करना क्या होगा, इस रामचना के ये पत्तों को तोड़िए और पत्तों को तोड़ करके साथ में थोड़ी हल्दी मिलाइए और पीस करके इसका लेपस सा बना लीजिएगा चटनी की तरह। उसको अगर आप लगाते हैं तो लगाने से दाद, खाज, खुजली जैसी समस्या दूर होती है और फंगल इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है। हाथ और पैरों में जो फफूंदी पड़ जाती है या फिर जो नाखून सड़ने लगते हैं, उसमें यह ज़बरदस्त काम करता है रामचना। साथ ही साथ दोस्तों, इसका एक ऐसा प्रयोग बताऊंगा जो आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। इस रामचना को जब आप खोदेंगे, इसकी जड़ को निकालेंगे तो इसके नीचे एक मोटा कंद निकलता है। उस कंद को अगर आप छोटे-छोटे टुकड़े करके सुखा लें और सुखाने के बाद इसको पीस करके अगर आप चूरन बना लेते हैं और उसमें त्रिकटु चूरन मिला लेते हैं, यानी कि सौंठ, पिपली और काली मिर्च और रामचना का कंद, इनको मिला करके आप चूरन बना करके शहद के साथ सेवन करते हैं तो यह आपके श्वास रोग में, दमा रोग में रामबाण की तरह काम करता है। साथ ही साथ यह आपके खांसी को और सीने में जकड़े हुए कफ को ख़त्म कर देता है रामचना। इतना ही नहीं दोस्तों, इसके बहुत से फ़ायदे हैं, ढेरों फ़ायदे हैं। जैसे कि अगर बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो सफ़ेद बालों को जड़ से काला करने के लिए भी आप रामचना का प्रयोग कर सकते हैं। उसमें आपको क्या प्रयोग करना है मैं आपको बता देता हूँ। इस औषधि के ये जो फल देख रहे हैं ना, इन फलों का प्रयोग करना है। ये रामचना के फल हैं, इसको रामचना अति अम्लपर्णी अम्लपर्णी के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। तो सफ़ेद बालों को काला करने के लिए आप ये पके पके ये वाले जो देख रहे हैं ना, काले काले ये फल, इन फलों को इकट्ठा करेंगे और इन फलों को इकट्ठा करने के बाद इसके बराबर मात्रा में आंवला मिलाएँगे और बराबर मात्रा में भृंगराज मिलाएँगे। देखिए दोस्तों, इसको इकट्ठा करने के बाद इसको पीस करके इसका रस निकालेंगे। देखिए इसको किस तरीक़ा से रस निकलता है, ये देखिए इस तरीक़ा से बिल्कुल ये इसका रस निकलता है, ये देखिए। तो इस तरीक़ा से इसको मसल मसल करके इसके रस को आपको निकाल लेना है और साथ में जितना रस इस अति अम्लपर्णी के बीजों का हो, उतना ही रस भृंगराज का हो, उतना ही रस आंवले का हो। इन तीनों जड़ी बूटियों का रस मिला करके अगर आप अपने सरसों के तेल में डाल करके पका करके तेल बना लेते हैं, उस तेल को लगाने से सफ़ेद बाल काले हो जाते हैं, झड़ते हुए बाल रुक जाते हैं और जिनके बाल गंज हो गई है ना, तो गंजापन में भी बाल आना शुरू हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, जिसको बिच्छू बर ततैया डंक मार जाए तो ऐसे में यह अति अम्लपर्णी रामचना अद्भुत काम करता है। दोस्तों ये देखिए, अगर बिच्छू बर ततैया डंक मार ली और कुछ दवाई कुछ औषधि उपलब्ध ना हो तो ये रामचना के ये जो पत्ते देख रहे हैं ना, इन पत्तों को पीस करके और वहाँ पर अगर लगा देते हैं तो ज़बरदस्त काम होता है। बिच्छू बर ततैया का काटा हुआ जो है वो दूर होता है और जहर भी नहीं चढ़ता। दोस्तों साथ ही साथ मैं बता देता हूँ इसका फ़ायदा सफ़ेद दाग में। सफ़ेद दाग की समस्या है, नहीं जा रही है तो इसका ट्रीटमेंट तो बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा सब सफ़ेद दाग है तो ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन अगर आप इसको निरंतर करते रहेंगे तो किसी भी औषधि किसी भी दवा से काम ना बनने वाला जो सफ़ेद दाग है वो इससे मिट जाता है। कुछ नहीं करना, आपको तीन औषधियाँ लेनी है। एक तो लेना है धतूरे का पत्ता, छोटा धतूरा जो होता है, धतूरे का पत्ता जिसे जो भगवान शंकर को जिसके फल फूल चढ़ाए जाते हैं वो धतूरा लेना। एक धतूरा का पत्ता लेना और ऐसे जैसे ये ये तोड़ा ना, तो इस तरीका से पांच, ये एक हुआ तो पांच इसके पत्ते लेना और दोनों को पीस ले और उसमें थोड़ी मात्रा में हल्दी पाउडर या हल्दी मिला लें और इन तीनों को पीस करके अगर आप प्रयोग करते हैं, सफ़ेद दाग पर लगाते हैं शाम को, तो यह सफ़ेद दाग जड़ से ख़त्म कर देता है। बहुत ही ज़बरदस्त औषधि नुस्खा है। साथ ही साथ दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। इसके अनेकों प्रयोग हैं। दांतों के रोगों में भी ये ज़बरदस्त काम करता है। दांतों के दर्द है तो दांतों के दर्द को ख़त्म करने के लिए आप इस रामचना, इस अति अम्लपर्णी के इस पत्तों को ले और पत्तों को लेकर के आप पीस करके इसको रस निकालें और रस का कुल्ला करने से हिलते हुए दांत मज़बूत होते हैं और दांतों का दर्द खत्म होता है, पारिया जैसी समस्या खत्म होती है, सांसों की बदबू दूर हो जाती है। तो ये देखिए, ये अति अम्लपर्णी, इसके ढेरों फ़ायदे हैं, ना जाने कितने प्रकार के इसके फ़ायदे हैं। तो वीडियो को यहीं तक अंत करता हूं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसके फ़ायदे और मैं अगली वीडियो में लेकर हाजिर हूँगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद।